तो देखो Forex Trading काफी रिवॉर्डिंग भी है और काफी रिस्की भी है, like a roller coaster ride. कभी इसमें मजे आएंगे तो कभी काफी डर लगेगा। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग ये कवर करेंगे कि क्या इंडिया में Forex Trading करना लीगल है या फिर नहीं। इसके बाद हम लोग जानेंगे कि आखिर आप लोग कैसे एक परफेक्ट SEBI registered और RBI regulated forex trading platform चुन सकते हैं। और फिर हम लोग जानेंगे कौन कौन से Forex Trading platform है इंडिया में और कौन कौन से अनऑथोराइज्ड Forex Trading platform है इंडिया में। तो सबसे पहले चीज को कवर करते हैं कि क्या इंडिया में Forex Trading बैन है। Forex Trading India में बैन है, इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ऑलमोस्ट सेबी ने और आरबीआई ने कई सारे रूल्स यहाँ पर बनाए हुए हैं, जिसके कारण कई सारे Forex Trading प्लेटफॉर्म्स को देखिए ऑलमोस्ट इंडिया में इलीगल माना जाता है, क्योंकि इनके काफी सारे रूल्स और काफी तगड़े रूल्स हैं। यदि देखिए ये प्लेटफॉर्म इन रूल्स को मीट कर जाते हैं तो इन प्लेटफॉर्म्स पर Forex Trading India में लीगल हो जाएगी। बट एक तरीके से आपको पता है Forex Trading India में लीगल है, इतना ज्यादा वो इलीगल नहीं है, बट कई प्लेटफॉर्म्स जो Forex Trading के रूल्स है उनको कंप्लाई नहीं करते हैं। तो इंडियन रेसिडेंट्स फॉरेक्स में ट्रेड कर तो सकते हैं, पर उन्हीं ब्रोकर्स के साथ जो कि सेबी में रजिस्टर्ड हो और आरबीआई के द्वारा रेगुलेटेड हो, क्योंकि आप लोग पता है आरबीआई और सेबी दोनों एक साथ मिलकर Forex Trading को चलाते हैं। तो आप लोगों को ये तो पता चल गया होगा एज इंडियन रेसिडेंट कि आप लोग Forex Trading में ट्रेड कर सकते हैं या फिर नहीं। देखो ऑलमोस्ट कई सारे देखिए इंडियन रेसिडेंट्स Forex Trading में ट्रेड भी कर रहे हैं और आप लोग भी कर सकते हैं, बट मेनली इसको इसलिए कहा जाए कि Forex Trading India में बैन है क्योंकि कई सारे जो प्लेटफॉर्म्स है ना वो ऑलमोस्ट इंडिया के Forex Trading के जो रूल्स है ना जो कि सेबी और आरबीआई के द्वारा बनाए गए हैं वो देखो कई सारे प्लेटफॉर्म्स इनको फॉलो नहीं करते हैं। बट आप लोग जब ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ ट्रेड करोगे ना फॉरेक्स में जो कि ऑलमोस्ट आरबीआई और सेबी के रूल्स को फॉलो कर रहे हैं तो ये आपके लिए सेफ है। तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि Forex Trading India में लीगल है या फिर इलीगल है। राइट प्लेटफॉर्म के साथ करोगे तो ये लीगल है और गलत प्लेटफॉर्म के साथ करोगे तो ये इलीगल है। अभी आप लोग पता है मार्केट में कई तरह के ऐसे फॉरेक्स ट्रेडर्स हैं जो कि ऑलमोस्ट ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ फॉरेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हैं जो कि आरबीआई के द्वारा अप्रूव्ड ही नहीं है। बट आप लोग जानते हैं कि आप लोग जब ऐसे Forex Trading प्लेटफॉर्म्स के साथ ट्रेड करोगे ना जो कि ऑलमोस्ट आरबीआई से अप्रूव्ड है तो आप लोग को काफी सारे फायदे मिलेंगे। जैसे ये कि आप लोग कई सारी करेंसीज में ट्रेड करने को मिलेगा और आप लोग उन करेंसीज में भी ट्रेड कर सकते हो जो कि आरबीआई के द्वारा परमिटेड है for forex trading in India. इसके साथ साथ तुम लोग लीगल ट्रबल्स को अवॉइड कर सकते हो, पेनल्टीज को अवॉइड कर सकते हो। इसके साथ साथ यही नहीं, तुम लोग अपने फंड्स का बेटर प्रोटेक्शन ले सकते हो, क्योंकि देखो ऐसे प्लेटफॉर्म जो कि ऑलमोस्ट ऑथोराइज्ड नहीं है तो इसमें क्या चांसेस है कि आपका पैसा उनके प्लेटफॉर्म में सेफ होगा। पहली चीज तो वो अनऑथोराइज्ड होंगे तो तुम लोग एक्शन कैसे लोगे। इसके साथ साथ तुम लोग एक लोकल पेमेंट मेथड्स को भी फिर एक्सेस कर पाओगे जो भी प्लेटफॉर्म सेबी और आरबीआई के रूल्स को फॉलो करेंगे, जिसमें ऑलमोस्ट आप लोग Paytm, PhonePe, UPI, bank transfer जैसी मेथड्स को भी यूज कर पाओगे। बट जो अप्रूव्ड नहीं है उसमें आप लोगों को थोड़ा इश्यू होगा। अभी देखिए हम लोगों ने काफी सारी चीजें जान ली, अब एक चीज जानते हैं हम लोग ये कैसे जाने कि कोई भी ब्रोकर आरबीआई अप्रूव्ड है या फिर नहीं है। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहली चीज है रजिस्ट्रेशन। यदि देखो कोई भी ब्रोकर ऑलमोस्ट आरबीआई के साथ रजिस्टर्ड होगा Forex Trading के लिए तो आप लोग उनकी वेबसाइट पर उनका लाइसेंस चेक कर सकते हो और आप लोग उस लाइसेंस को आप लोग सेबी और आरबीआई की वेबसाइट पर जाकर उस लाइसेंस को ऑलमोस्ट वेरीफाई कर लो। पहला process done. User friendly trading platform. आप नोटिस करना ऑलमोस्ट कई सारे ऐसे Forex Trading प्लेटफॉर्म है जिनका देखिए भाई यूजर इंटरफेस काफी कॉम्प्लिकेटेड है। जब यूजर इंटरफेस ही कॉम्प्लिकेटेड है भाई तो ऑलमोस्ट कभी किसी को समझ में नहीं आ रहा है कैसे क्या करना है, तो फिर भाई देखो ट्रेडिंग इतनी फटाफट से एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगी, क्योंकि देखो आप लोगों को ट्रेडिंग में काम काफी तेजी से करना होता है और जब यूजर फ्रेंडली इंटरफेस नहीं होगा तो भाई देखो वो फिर मतलब ही क्या ऐसे प्लेटफॉर्म में हम लोग को ट्रेड करने का। तो देखो प्लेटफॉर्म का यूजर फ्रेंडली भी होना काफी जरूरी है। और यही नहीं, उस प्लेटफॉर्म ने कई सारे फीचर्स भी अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करना चाहिए और भी कई सारे टूल्स भी देना चाहिए फॉर Forex Trading. तीसरी चीज है कस्टमर सर्विस। उस प्लेटफॉर्म में देखिए आप लोग कॉन्टेक्ट ऑप्शंस मिलना चाहिए। फॉर एग्जांपल आप लोग कोई भी ट्रबल होती है आप लोग फटाफट से कॉन्टेक्ट कर पाए by mail, by chat, by call, और उन प्लेटफॉर्म्स की सोशल मीडिया प्रेजेंस भी होना जरूरी है। तो इससे आप लोग कोई भी इश्यू होता है तो आप लोग फटाफट से कॉन्टेक्ट कर पाए, because ये काफी जरूरी है। और अगली चीज आप लोग चेक कर सकते हैं करेंसी पेयर। और देखो जो ब्रोकर है उसको वो करेंसी पेयर ऑफर करना चाहिए जो कि आरबीआई के द्वारा Forex Trading के लिए अलाउ किए गए हैं, जैसे यूएसडी आईएनआर, ईयूआर यूएसडी, और उन सातों के नाम मैं आप लोगों को सामने डिस्प्ले पर दिखा देता हूँ। तो अब देखो आप लोग जान गए होंगे कि in India forex trading legal है या फिर नहीं है और आप लोग कैसे Forex Trading कर सकते हैं। और आप लोगों ने ये भी जान लिया होगा कि आप लोग कैसे फाइंड कर सकते हैं एक लीगल Forex Trading प्लेटफॉर्म। अभी हम लोग चलिए जानते हैं कि कुछ आरबीआई के द्वारा अप्रूव्ड Forex Trading प्लेटफॉर्म कौन कौन से हैं। सबसे पहला है ज़ेरोधा, दूसरा है एंजल ब्रोकिंग, तीसरा है HDFC securities, fourth Sharekhan, fifth ICICI bank limited और सिक्स्थ एक्सिस बैंक। आप लोग इनको कंसिडर कर सकते हैं फॉर Forex Trading. अब कुछ अनऑथोराइज्ड ब्रोकर्स की बात कर लेते हैं। इस लिस्ट को खुद आरबीआई ने ही लॉन्च किया था, तो मैं आप लोग को ऑलमोस्ट सभी के तो नहीं नाम बताऊंगा, कुछ के नाम बता देता हूँ, जैसे ऑक्टाएफएक्स, बाइनोमो और अल्पारी। तो I hope अब आप लोग के सारे डाउट क्लियर हो गए Forex Trading से रिलेटेड। तो आज की वीडियो में बस इतना ही।